हॉलेज के बारे में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, Chapter 9 में हॉलेज दिया हुआ है, क्योंकि चैप्टर बेस्ड भी क्वेश्चन आ जाता है कि Chapter 1 2 3 4 5 6 7 8 हम छोड़ रहे हैं और 9 में आए हुए हैं, ठीक है ना। Chapter 9 में क्या है, 92 में है HAULAGE ROADWAY। मतलब हम लोग इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, HAULAGE ROADWAY, ट्रेवलिंग रोडवे, क्या क्या HAULAGE ROADWAY में सेफ्टी डिवाइसेज होता है, टब्स के बारे में पढ़ेंगे, रोप के बारे में पढ़ेंगे, हॉलेज रोप का क्या फैक्टर ऑफ सेफ्टी वगैरह होता है, कन्वेयर के बारे में इसमें पढ़ेंगे, हॉलेज इंजन का एग्जामिन कितने दिन में करना है, और HAULAGE ROADWAY ट्रेवलिंग रोडवे का एग्जामिन इंस्पेक्शन जांच कितने दिन में करना है, लोकोमोटिव के बारे में पढ़ेंगे। और कुछ इसमें जो सर्कुलर से रिलेटेड चीज़ है, बहुत ज़्यादा इसमें दिया हुआ है सर्कुलर वाला चीज़, वो सारा इसमें कवर करेंगे। तो HAULAGE ROADWAY में इसमें क्या बोला है 92 नंबर रेगुलेशन में, जो अभी हम लोग बी-, 2 से लेके 20 नंबर तक का जो रेगुलेशन पढ़ेंगे ना, अभी जैसे ये मान लो ये पहला नंबर है, ये दूसरा नंबर है, तीसरा नंबर, चौथा नंबर, तो जो भी हम लोग 2 से लेके 20 तक का जो भी रेगुलेशन पढ़ेंगे वो कहाँ अप्लाई होगा, shall apply with respect to every length of road और roadway in a mine where materials are transported in tubs. मतलब जितना भी रोडवे का लेंथ हो, कौन सा रोडवे का, जहां पे मटेरियल का ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है, जिस रोड से टब के द्वारा या ग्रेविटी के द्वारा या मैकेनिकल पावर का यूज करके मटेरियल का ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है, तो उस रोडवे पे ये रेगुलेशन नंबर 2 से 20 लागू होगा। 2 से 20 मतलब जो अभी 92 में दिया हुआ है सब रेगुलेशन 2 3 इस तरीके से। तो कभी-कभी थ्योरिकल क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो ये क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है कि प्रत्येक जो HAULAGE ROADWAY होना चाहिए ना, एवरी सच रोडवे, किस रोडवे की बात कर रहा है, उस रोडवे से जहां से मटेरियल का ट्रांसपोर्टेशन किया जा रहा है वो सारा रोड, क्योंकि अभी यहाँ पे हम ट्रेवलिंग रोडवे की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग सिर्फ HAULAGE ROADWAY की बात कर रहे हैं। तो वो जो रोड रहेगा ना, बी ऑफ एडिक्वेट डायमेंशंस, पर्याप्त डायमेंशन का रहेगा, और जहां तक पॉसिबल रहेगा सेल बी स्ट्रेट, पूरा स्ट्रेट होना चाहिए, एंड ऑफ रेगुलर ग्रेडियंट होना चाहिए, मतलब पूरा स्ट्रेट रहे और ग्रेडियंट भी रहे तो रेगुलर वाला ग्रेडियंट रहे, अपना जो भी ग्रेडियंट है वन फिफ्टीन फोर्टीन थर्टीन सेवनटीन जो भी है अपना मेंटेन करते हुए चलिए। ये नहीं कि अभी ग्रेडियंट यहाँ ऐसे आ रहा है, फिर ऐसे आ रहा है, फिर ऐसे आ रहा है, ऐसे आ रहा है, ऐसा नहीं करना है। ऐसा अपना नेशनल हाईवे वगैरह जो रोड हो जाता है ना अपना, वो रोड ऐसा ही होता है, कहीं चढ़ाव कहीं उतार, कहीं चढ़ाव कहीं उतार, है ना, वैसा वाला सिचुएशन होता है। इसमें बोल रहा है वैसा नहीं होना चाहिए। अपना जो रोडवे होता है, जो रोड पे हम लोग चलते हैं, गाड़ी चलाते हैं, कभी टर्निंग आ गया, कभी जिलेबी मोड़ आ गया, कभी कुछ आ गया, तो ऐसा हम लोग को HAULAGE roadway नहीं रखना। HAULAGE roadway कैसा रखना है, एकदम पूरा स्ट्रेट होना चाहिए और ग्रेडियंट भी उसका रेगुलर होना चाहिए। मतलब अगर जा रहा है इस तरीके से इसी तरीके से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना, ग्रेडियंट भी रेगुलर होना चाहिए। और सेकंड क्या है, have tracks properly laid with rail of adequate section. और जो भी HAULAGE roadway जो भी लेंथ है, हम पूरा track properly, good morning Brij Kishore, track जो है मतलब हॉलेज ट्रैक प्रॉपरली बिछा हुआ होना चाहिए। किसके द्वारा, कि जो हम लोग रेल यूज करेंगे ट्रैक लाइन करने में, ट्रैक एक तरीके से क्या रेल हो गया, रेल यूज करके ट्रैक बना रहे हैं, तो जो भी ट्रैक हम लोग बना रहे हैं रेल, वो एडिक्वेट सेक्शन का होना चाहिए और साथ में अच्छा से बिछा हुआ होना चाहिए। यही दो चीज दिया हुआ है इसमें, अगर तीसरा चीज चौथा चीज को जोड़ देता है तो यहाँ कंसीडर नहीं करना है कि एवरी सच रोडवे वह स्ट्रेट होना चाहिए, रेगुलर ग्रेडियंट का होना चाहिए और ट्रैक जो है प्रॉपरली बिछा हुआ होना चाहिए with rail of adequate section. ये तीन चीज दिया हुआ है, चौथा ऑप्शन जो होगा वो यहाँ पे गलत हो जाएगा, ठीक है। और क्या होता है कि जगह जगह पे HAULAGE roadway में, मान लो ये HAULAGE roadway हो गया, ठीक है, हम दो बना दे रहे इस तरीके से, ये मान लो दोनों ट्रैक हो गया जिसके बीच का जो लेंथ हो, गेज होता है वो 0.6 मीटर होना चाहिए। इसी में क्या है, स्लीपर बिछा हुआ है, स्लीपर है ये, इसी के ऊपर क्या जाएगा, टब जाएगा, है ना। ये मान लो इसके ऊपर ये टब है, टब में डी लिंक वगैरह रहता है, डी लिंक से रोप अटैच रहता है। और ये रोप को क्या हो, अगर हम लोग बीच बीच में क्या देते हैं, इसमें रोलर दे देते हैं। रोलर एक तरीके से क्या करता है, रोप को डिफ्लेक्ट करने का काम करता है। तरह तरह का रोलर होता है।
कि रोप जाएगा वो सीधा रगड़ नहीं खाएगा हॉलेज रोप ट्रैक से। ये ट्रैक तो यहाँ बिछा हुआ है, ट्रैक से रगड़ नहीं खाएगा, इसलिए बीच बीच में हम लोग रोलर दे, देते हैं। और रोलर क्या करता है, एक तरीके से डायरेक्शन भी चेंज करता है। मान लो टर्निंग वगैरह रहे तो टर्निंग वगैरह में भी हम लोग रोलर देते हैं, उसके थ्रू क्या होता है कि इजीली टब वगैरह जो भी है टर्न ले ले टर्निंग वगैरह। नहीं तो बहुत बार क्या होता है, अगर रोलर नहीं देंगे ना तो स्ट्रेट भागने का प्रॉपर्टी रहेगा, तो वहां पे टब वगैरह गिरने काम होता है। तो जो भी हम लोग रोलर दे रहे हैं, पुल्ली दे रहे हैं, पुल्ली, सीव्स एंड रोलर्स क्या करता है, that alter the direction of a rope shall be securely fixed. ठीक है ना, ये ध्यान रखना, पुल्ली, सीव्स या रोलर क्या करता है, वो रोप के डायरेक्शन को चेंज कर देता है। इमेजिन करो माइंस में तो होता ही है, हॉलेज रोप मतलब हॉलेज रोड में जो भी हम बता रहे थे रोलर रह सकता है, एक सिलेंड्रिकल शेप का भी रहता है, बेलन टाइप से बड़ा रहेगा ऐसा, है ना, इसके ऊपर भी रोप जा रहा है, या सिर्फ इस तरीके से रहता है, बीच में यहाँ पे रोप के लिए जगह बना हुआ रहता है कि रोप इससे निकल जाता है, ठीक है ना, इस तरीके से जाता है। तो ये सब जो पुल्ली सीव रोलर क्या होता है, वो रोप का डायरेक्शन को चेंज करता है, इस चीज को ध्यान रखना। अब क्या है, no person shall guide और adjust a moving rope on to a drum या pulley sieve roller except with a lever और अदर प्रॉपर अप्लायंसेज। मतलब रोप मूव कर रहा है, ठीक है ना, अगर मान लो वो घिरने से उतर गया है, होता है ना माइंस में घिरनी जिसको बोलते हैं, पुल्ली वगैरह, घिरने से उतर गया है। अब ये नहीं कि कोई आदमी उसको हाथ से चढ़ा देगा घिरने पर, नहीं, वो लीवर यूज करेगा। वो क्या यूज करेगा, लीवर, मतलब कुछ मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट हाथ में यूज करेगा कि जिसके थ्रू वो सहारा लेके, हेल्प लेके, वो अगर रोप उतर गया है घिरनी, पुल्ली, ड्रम, सीव किसी से भी, तो उस पर चढ़ा दे, ठीक है ना, वो हाथ से नहीं करेगा। अब हम लोग ये तीसरा, तीसरा नंबर तक हो गया, अब हम लोग चौथा नंबर यहाँ से पढ़ते हैं, ठीक है। वो तीनों में किसी को डाउट नहीं होना चाहिए कि रेगुल-, पहला क्या था कि रेगुलेशन नंबर 2 से 20 जो भी अभी पढ़ने जा रहे हैं वो Haulage roadway में अप्लाई होगा। Haulage roadway स्ट्रेट होना चाहिए और रेगुलर ग्रेडियंट का होना चाहिए।
ठीक है ना। प्रॉपरली उस पर ट्रैक बिछा होना चाहिए with rail of adequate section. Properly क्या होना चाहिए, ट्रैक बिछा हुआ होना चाहिए, बिछा हुआ होना चाहिए। और क्या था कि जो भी रोलर हम लोग रोप के डायरेक्शन को अल्टर करने के लिए, चेंज करने के लिए हम लोग पुल्ली, रोलर, सिव वगैरह यूज करना चाहिए। या कोई भी व्यक्ति अगर मूविंग रोप है, ड्रम में उसको सेट करना है, ड्रम से मान लो उतर गया है, घिरने से उतर गया है, पुल्ली से उतर गया है, सिव से उतर गया है या रोलर से उतर गया है, तो क्या करेगा वो लीवर की हेल्प से वो रोप को उस पर चढ़ाएगा। अब यहाँ पे क्या है कि जब होलेज जहाँ पे इफेक्टेड किसके द्वारा हो रहा है या एक रोप यूज हो रहा है, जैसे मान लो जब डायरेक्ट रोप होलेज यूज करते हैं, डायरेक्ट रोप होलेज में सिंगल रोप होता है, क्या होता है, एक ड्रम हो गया है ना, ये मान लो एक लंबा चौड़ा ड्रम हो गया, मैं इससे बना दूं यार यहाँ, ये मान लो ड्रम है जिसमें रोप है और इसमें टब अटैच है, ये सिंगल रोप हो गया। अगर हम लोग main and tail rope haulage use करते हैं तो ट्रैक तो सिंगल होता है, लेकिन वहां क्या होता है, दो ड्रम होता है, दो रोप होता है मेन एंड टेल वगैरह में। एंडलेस रोप हॉलेज में भी दो रोप होता है और दो ट्रैक होता है। तो यहाँ क्या बात कर रहा है कि जहां पे हॉलेज किसके द्वारा इफेक्टेड, जहां पे एक रोप यूज हो रहा है या एक से ज्यादा रोप यूज हो रहा है, तो वहां पे हम लोग क्या क्या मेंटेन करके रखना है कि at the top of every incline plane, मान लो ये इंक्लाइन है तो ये टॉप है, एकदम सरफेस वाली बात है कि at the top of every incline plane हम लोग कम से कम एक STOP BLOCK मेंटेन करके रखना है। ये STOP BLOCK हो गया कि जब टब वगैरह इधर आ गया है, मान लो यहाँ पे सारा टब वगैरह है, इधर जोड़ रहा है, तो उस केस में क्या करेगा, ये मान लो टब है, ठीक है ना, ये टब है, ये STOP BLOCK लगा के रख देगा। अब जब मान लो लाइन को क्लियर करना रहे तो ये STOP BLOCK क्या करेगा, यहाँ से लीवर ऑपरेट करेगा, ये STOP BLOCK इधर आ जाएगा, मतलब इस तरीके से हो जाएगा वो, ठीक है ना। तो क्या होगा, लाइन क्लियर हो जाएगा, टब को नीचे भेज देगा। तो क्या बोल रहा है कि STOP BLOCK का लोकेशन क्या होना चाहिए, stop block at the top of every incline plane at least कम से कम एक STOP BLOCK होना चाहिए, या कोई अदर इफेक्टिव कंट्रीवेंस, या कोई अदर हम लोग को कुछ वैसा कंट्रीवेंस यूज करना चाहिए जो क्या करे, टू अरेस्ट टब्स, जो टब को अरेस्ट करे फ्रॉम रनिंग और मूविंग आउट ऑफ कंट्रोल।
कि टब अचानक से आउट ऑफ कंट्रोल ना हो जाए, इसको रोकने के लिए देखो यहाँ पे आउट ऑफ कंट्रोल की बात किया हुआ है, ना फॉरवर्ड कंट्रोल की बात किया हुआ है, ना बैकवर्ड की बात किया हुआ है, ना टब को आगे जाने से रोकना है ना पीछे। मतलब क्या बोल रहा है, टब को आउट ऑफ कंट्रोल, वो किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है, ठीक है ना। तो टब को आउट ऑफ कंट्रोल जाने नहीं देना है, इसके लिए हम लोग STOP BLOCK यूज करेंगे या कोई अदर उसी से उसी जैसा कुछ अदर इफेक्टिव कंट्रीवेंस यूज करेंगे। देखो STOP BLOCK ऐसा होता है, ठीक है। STOP BLOCK क्या कर दिया एक तरीके से, रेल ये मान लो ट्रैक हो गया, ये क्या हो गया, ये ट्रैक हो गया, ठीक है ना। तो ये ट्रैक के अलोंग अभी ऐसा STOP BLOCK लगा दिया है। और जब ये लीवर को जब यहाँ से ऑपरेट करेगा तो क्या होगा, STOP BLOCK फिर इस पोजीशन में आ जाएगा। देखो तो क्या हो जाएगा, ट्रैक क्लियर हो जाएगा, इधर टब वगैरह रहेगा, यहाँ ट्रैक में क्या रहेगा, टब रहेगा। तो ये STOP BLOCK होता है, ठीक है। तो STOP BLOCK कहाँ रहेगा, सरफेस पे रहेगा। ये कहाँ यूज होता है ये ध्यान रखो, अगर कभी क्वेश्चन आ गया, ये डीजे देशमुख वाले कोर्स में पढ़ाए थे कि it is used in the direct rope haulage and main and tail rope haulage में हम लोग STOP BLOCK यूज करते हैं। एक मिनट यार, हेलो,
हाँ प्रणाम सर।
हाँ प्रणाम, बोलो।
दूसरा एक्सपायर है।
हाँ
ये एक्सपायर
कैसे,
कल उल्टी हो रहा था।
हाँ
किया डाक्टर से दिया उसके बाद एक्सपायर हो गया।
हाँ
एक घंटा था।
हाँ,
एक घंटा पहले से।
कहाँ है तुम अभी?
ऐसे डेरा पर।
हाँ तो कुछ हो रहा है क्या?
नहीं एंबुलेंस वाला आया है।
कैसे अचानक से एक्सपायर कर रही है यार?
नहीं सारा तो नहीं चला लेबर खत्म हो गया होगा उनका।
हाँ, और तुम लोग जो एप्लीकेशन दिया था इंक्वायरी वाला वो? <laughs>
डेरा सब फाड़ के फेंक दिए।
हाँ
डेरा सब फाड़ के फेंक दिए।
कब?
उसी दिन।
अच्छा फाड़ के फेंक दिए। हाँ, ठीक है ठीक है। बेले सर कहाँ है? बेले सर को पता चला कि नहीं? पीओ सर को?
हाँ बता दिए। बोला सरकारी दो से दस हजार इसको मिलेगा।
हाँ ठीक है ठीक है, ओके।
ठीक है, STOP BLOCK कहाँ यूज होता है? It is use in direct rope haulage and main and tail rope haulage. एक तरीके से वुडन ब्लॉक बोलो कि वुडन का बना हुआ होता है, ठीक है ना, वुड लकड़ी का बना हुआ होता है। मतलब मेन क्या रहता है, कैसे रोकेगा ये, ये ट्रक ट्रैक हो गया, ये इस तरीके से रोकेगा, इस तरीके से कर देना है। फिर जब लीवर ऑपरेट करेंगे तो ये इस पोजीशन में आ जाएगा, मतलब ट्रैक खाली हो जाएगा, ठीक है ना। जब STOP BLOCK यूज कर लिए surface top of the incline. अब दूसरा क्या है कि at least one run away switch और अदर इफेक्टिव कंट्रीवेंस। मतलब पहले हम लोग STOP BLOCK लगा दिए, ये ऐसा ट्रैक है, STOP BLOCK लगा दिए, और STOP BLOCK के नीचे हम लोग क्या रखेंगे, एक, एक RUN AWAY SWITCH रखेंगे। एक स्विच क्या रहेगा, RUN AWAY SWITCH. हाँ वही बोल दो, रेलवे फाटक की तरह ही, ठीक है ना। रेलवे फाटक क्या कर रहा है एक तरीके से, रेलवे फाटक तो जैसे मान लो ट्रैक इस तरीके से गया हुआ है, तो आदमी इधर से ना एंट्री ले ले, इधर से एंट्री ना ले ले, इसलिए रोकने का काम कर रहा है ना। तो वो ट्रैक, ट्रैक पे तो नहीं आया है ना वो, यहाँ आदमी को नहीं रोकना है, यहाँ टब को रोकना है, वो ट्रैक पे आएगा, ठीक है ना। ये जो STOP BLOCK होता है वो ट्रैक पे ऐसा रहेगा बिछा हुआ, ऐसे ट्रैक पे आ जाएगा। अब बैरियर जो तुम रेलवे फाटक बोल रहे हो वो क्या होता है, रेलवे फाटक तो इधर रहेगा ना, ट्रैक इस तरीके से इधर से आदमी ना आए, इधर से आदमी ना आए, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे ये रेलवे फाटक लगा दिए, ठीक है, ये ध्यान रखो। अब क्या है कि STOP BLOCK के नीचे है ना, हम लोग को एक RUN AWAY SWITCH लगाना है या कोई अदर सुटेबल कंट्रीवेंस। तो ये बोला जाता है at a distance greater than the length of set और ट्रेन ऑफ टब। मतलब इसके नीचे एक हम लोग RUN AWAY SWITCH लगा रहे हैं, उसका डिस्टेंस क्या होना चाहिए कि length of set of tub से ज्यादा होना चाहिए। मान लो सात टब है, एक साथ सात टब जोड़ के रखे हुए हैं, एक दो तीन चार, तो इसका जो लेंथ हो रहा है ना इससे ज्यादा होना चाहिए, लेकिन किससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो उस केस में बोल रहा है कि shall not exceed the length of a set और train of tubs by more than ten metre, ठीक है ना, इससे ज्यादा होना चाहिए। प्लस क्या बोल रहा है यहाँ पे कि जो ये दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होना चाहिए ना, STOP BLOCK और RUN AWAY SWITCH के बीच में जो डिस्टेंस होना चाहिए वो length of set of tubs, tubs plus दस मीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब ये मान लो सेट ऑफ टब का डिस्टेंस सबको जोड़ रहे हैं तो ये डिस्टेंस मान लो पाँच मीटर, मान लो पंद्रह मीटर आ गया, तो प्लस दस, मतलब ओवरऑल ये पच्चीस मीटर की दूरी पे रखना है। पच्चीस मीटर से ज़्यादा दूरी पे नहीं रखना है, कम थोड़ा बहुत रख ले चलेगा, लेकिन ज़्यादा दूरी पे नहीं रखना है। तो STOP BLOCK और RUN AWAY SWITCH दोनों क्या रहेगा, दोनों एक साथ ओपन नहीं रहेगा। RUN AWAY SWITCH क्या होता है ये समझ लो। यहाँ पे ये मेरा इंक्लाइन प्लेन है, ठीक है ना, ये एकदम top of the incline plane है, सरफेस है, ये टब है इधर, ठीक है ना, ये टब हो गया, ये दूसरा टब मान लो, खाली उसका नीचे वाला पोर्शन बना रहे हैं, इस तरीके से टब रहा। तो यहाँ पे क्या रहेगा, पहला STOP BLOCK रहेगा। ये STOP BLOCK अभी क्या कर रहा है, ट्रैक में लगा हुआ है, वो टब को जाने से रोकेगा, ठीक है ना। अब इसी के नीचे क्या रहेगा, length of set of tub या ट्रेन है प्लस दस मीटर, उतना दूरी पे एक RUN AWAY SWITCH रहेगा। RUN AWAY SWITCH क्या करता है, ये मान लो ट्रैक है, ठीक है ना, तो RUN AWAY SWITCH क्या करता है, एक तरीके से वो लीवर ऑपरेटेड होता है। इधर ट्रैक ठीक रहेगा, सीधा रहेगा, इधर क्या रहता है, लीवर ऑपरेटेड रहता है, ठीक है ना, RUN AWAY SWITCH, चाहे इधर से मान लो ऐसा निकला हुआ रहेगा, ठीक है ना, दोनों में किसी एक ही डायरेक्शन में रहेगा RUN AWAY SWITCH. अब ये क्या रहता है, यहाँ एक लीवर रहेगा ऐसा करके, ठीक है ना, ऐसा करके एक लीवर रहेगा, यहाँ पे एक आदमी खड़ा रहेगा, ये हाथ से क्या करेगा, जब मान लो टब दोनों स्टार्टिंग में लगा हुआ रहा है, दोनों ये लगा हुआ रहा और ये ओपन रहेगा, मतलब क्या है, ट्रैक को एक तरीके से जोड़ने का काम करता है RUN AWAY SWITCH. ये क्या है, अभी ट्रैक मेरा ओपन है कि अगर टब अगर गलती से आ जाएगा, STOP BLOCK मान लो खुला हुआ रह गया, टब आ गया तो यहाँ टब गिर जाएगा। स्टार्टिंग में क्या है, दोनों लगा हुआ है। जब टब को क्या करेंगे, अब अंडरग्राउंड में भेजना है, अब उसके लिए क्या करेंगे, STOP BLOCK को हम लोग हटा दिए, STOP BLOCK को हम लोग इस पोजीशन में ला दिए, ठीक है ना। स्टॉप, अब टब क्या हो गया है, इसको क्रॉस करके यहाँ आ गया है, तब तक क्या है, ये ट्रैक ओपन है। अब जैसे ये क्या किए हैं, ये जब ओपन हुआ है, इसको जब हटा दिए हैं, ट्रैक से क्लियर कर दिए हैं, तो ये तुम्हारा अभी काम नहीं करेगा, ट्रैक ओपन है। और उसके बाद जब टब जैसे बीच में आ गया, टब यहाँ पे आ गया, तो क्या करेंगे, इसको हम लोग हाथ से ऑपरेट करके ये ट्रैक को कनेक्ट कर देंगे, ये ट्रैक जुड़ जाएगा, यहाँ से टब उतर जाएगा, फिर ये STOP BLOCK लग जाएगा यहाँ। तो मतलब क्या है कि दोनों साइमल्टेनियसली काम करेगा, अगर एक खुला रहेगा तो एक बंद रहेगा, एक बंद रहेगा तो खुला रहेगा।
ठीक है ना, दोनों एक दूसरे से इस तरीके से जुड़ा हुआ रहेगा कि एक टाइम में कोई एक ही खुला हुआ रह सकता है। एक ही खुला हुआ मतलब क्या है, एक ही ओके रहेगा, मतलब टब को जाने देगा। इसे क्या है कि एक ही रहेगा खुला हुआ, मतलब हम क्या बोलना चाह रहे हैं कि अगर ये मान लो इस पोजीशन में आ गया है तो क्या है, ये ट्रैक को क्लियर दे दिया है, लेकिन ये उसमें ट्रैक को डिस्कनेक्ट करके रखेगा। जब टब इसको क्रॉस करने लगेगा तो उस केस में ट्रैक को यहाँ जोड़ देंगे लीवर ऑपरेट करके, और इसको वापस से हम लोग इस पोजीशन में लाके लगा देंगे। तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे, कहाँ लिखा हुआ है, the stop block and the runway switch और कुछ भी अदर जो इफेक्टिव कंट्रीवेंस यूज कर रहे हैं ना, वो इंटरकपल्ड होना चाहिए, एक दूसरे से जुड़ा होना चाहिए, इस तरीके से जुड़ा होना चाहिए कि that they do not remain simultaneously ineffective, कि दोनों एक साथ कभी भी इनइफेक्टिव ना रहे, दोनों भी कभी भी एक साथ इनइफेक्टिव ना रहे। मतलब क्या इनइफेक्टिव, मतलब क्या, इसका काम क्या है, इसका काम है टब को रोकना। अब क्या किए हैं, ये ट्रैक लाइन है, इधर STOP BLOCK को भी ओपन करके रखे हुए हैं, और इधर रनवे स्विच से भी क्या किए हैं, एकदम मस्त ट्रैक को जोड़ के रखे हैं, ठीक है ना। ये जो ट्रैक है जुड़ा हुआ है रनवे स्विच से, तो क्या हो गया, साइमल्टेनियसली दोनों इनइफेक्टिव हो गया इस केस में, कि यहाँ से अगर टब कोई भागा, मान लो यहाँ से सरफेस से कोई टब ग्रेडियंट में भागना, मान लो भागना स्टार्ट किया, तो यहाँ भी नहीं रुकेगा, और यहाँ पे भी क्या है, लीवर से ऑपरेटेड करके बंद कर दिया गया था, तो यहाँ टब यहाँ भी नहीं रुकेगा, टब सीधा अंडरग्राउंड में भाग जाएगा। अगर गलती से कोई टब भागना स्टार्ट किया, मान लो कोई STOP BLOCK, तो वही बोल रहा है कि दोनों एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड रहेगा, कि एक मतलब एक समय में एक ही दोनों में कोई खुला हुआ रहेगा। अगर ये ट्रैक से क्लियर रहेगा तो ये यहाँ ओपन रहेगा, अगर ये बंद करके रहेगा तो उस केस में इसको हम लोग बंद मतलब सटा करके रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, ठीक है। ये ध्यान रखना। इसमें क्वेश्चन आता है कहाँ क्या कि STOP BLOCK का कनेक्शन कहाँ होता है, STOP BLOCK कहाँ पे रहता है, वो top of the incline surface पे रहता है, और उसके नीचे क्या रहता है, रनवे स्विच रहता है। रनवे स्विच का और STOP BLOCK के बीच में डिस्टेंस क्या होना चाहिए, लेंथ ऑफ सेट और train of tubs plus ten metre, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और अगर वेयर रीजनल इंस्पेक्टर, ये जो रिक्वायरमेंट है ना कि दोनों एक साथ इनइफेक्टिव ना हो, ये इसका डिमांड कौन कर सकता है, रीजनल इंस्पेक्टर कर सकता है। कि दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़ा हुआ रहे, ये डिमांड कौन कर सकता है, रीजनल इंस्पेक्टर, चीफ इंस्पेक्टर नहीं करेगा।
ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ when the lever is operated to clear the track from the STOP BLOCK, मतलब लीवर ऑपरेट करके क्या किए हैं हम लोग, STOP BLOCK को इस पोजीशन में ले आए हैं, ठीक है ना। STOP BLOCK को हम लोग इस पोजीशन में ले आए हैं लीवर ऑपरेट करके। तो उस केस में क्या रहेगा, RUN AWAY SWITCH से ट्रैक ओपन रहेगा, ये ट्रैक कनेक्टेड ही नहीं रहेगा, RUN AWAY SWITCH is open. But as soon as tub crosses the STOP BLOCK, जैसे टब यहाँ STOP BLOCK को क्रॉस कर देगा तो उस केस में क्या रहेगा, लीवर को अगेन ऑपरेट किया जाएगा, तो लीवर ऑपरेट करके क्या आएगा, ये जो है STOP BLOCK इस पोजीशन में आ जाएगा और RUN AWAY SWITCH उस केस में क्लोज हो जाएगा कि टब यहाँ से निकल जाएगा। The lever is operated to close the RUN AWAY SWITCH and at the same time it is on the STOP BLOCK, मतलब STOP BLOCK को ऑन कर देगा, ठीक है। यही समझना है, ज्यादा कुछ नहीं समझना है। RUN AWAY SWITCH हो गया। अब आता है बात बैक स्टे और जिसको ड्रेग भी बोला जाता है या पहलवान बोला जाता है, ठीक है ना। तो ये कहाँ रहता है, ये मान लो ऐसा ट्रैक रहा, ठीक है ना, इसमें टब को जाना है, तो टब मान लो किधर जा रहा है, टब इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है ना, टब इस डायरेक्शन में जा रहा है। अगर किसी का ऐसा क्या है, जो लास्ट सेट ऑफ टब होता है, जो लास्ट टब रहता है, जो लास्ट टब रहता है, तो ये उसका एक्सल रहता है, तो लास्ट टब के एक्सल में इसको फंसा दिया जाता है। पहलवान कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। जो भी ट्रेनिंग कर रहे होगे माइंस में वो देखना, ठीक है ना, बहुत ही भारी रहता है, यहाँ पे इसको फंसा दिया जाता है। अब क्या है कि रोप खींच रहा है, टब जा रहा है ऊपर। अगर किसी केस में रोप टूट जाता है, ठीक है ना, या उसका जो डीलिंक वगैरह है जहाँ रोप अटैच किया गया है वहाँ से डीलिंक डैमेज हो जाता है, डीलिंक निकल जाता है, तो उस केस में क्या होगा, टब बैकवर्ड डायरेक्शन में भागना स्टार्ट कर जाएगा, इस डायरेक्शन में भागना स्टार्ट करेगा। इस डायरेक्शन में ना भागे, इसको रोकने के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, ये ड्रेग या बैक स्टे यूज करते हैं। ये क्या होगा, इसका जो पॉइंटेड एंड होता है ना, ये जो इसका पॉइंटेड एंड है वो क्या होगा, जो ट्रैक होता है ना, मान लो इस तरीके से ट्रैक रहा, इसमें स्लीपर रहा, तो ये पॉइंटेड एंड क्या होगा, इस पीछे भागने के चक्कर में ये फंस जाएगा स्लीपर में, स्लीपर में फंसेगा तो क्या होगा, टब वहीं पे रुक जाएगा या वहीं पे पलटी कर जाएगा, टब पीछे की ओर नहीं भागेगा। तो जो आदमी मान लो यहाँ पे अभी कहीं इधर से टब को जोड़ के भेजा, अगर टब भागने लगे पीछे <clears throat> तो हो सकता है अगर ये क्या बोले वहाँ पे पूरा ड्यूटी सही तरीके से ना कर रहा हो, मान लो लेट गया है इधर उधर जाकर, तो उस केस में क्या हो सकता है कि टब से इसको चोट भी लग सकता है अगर टब भागना स्टार्ट कर दे तो। लेकिन वही है कि रनिंग बैक, कि पीछे ना जाए, इसको रोकने के लिए हम लोग बैक स्टे और ड्रैग यूज करते हैं। अब क्या होता है कि एंडलेस रोप में तो हम लोग ये यूज नहीं कर सकते हैं ड्रैग और बैक स्टे, तो वहां पे हम लोग क्या यूज करते हैं, एक ऑटोमेटिक कैचेज होता है जिसको मंकी कैच बोलते हैं। ऑटोमेटिक कैचेज होता है जिसको क्या बोलते हैं, मंकी कैच बोलते हैं। क्या होता है एंडलेस रोप Haulage में कि ऐसा ही रोप रहा है जिसका कोई अंत नहीं रहा है, यहाँ पे रिटर्न पुल्ली रहा, ये ड्राइविंग पुल्ली रहा, ये सरफेस रहा इधर और ये रिटर्न पुल्ली रहा, ठीक है। अब इसमें क्या है कि ये ट्रैक हो गई, ये रोप है, ये पहला ट्रैक है, इधर वाला दूसरा ट्रैक है, ठीक है ना। ये मान लो इस डायरेक्शन में जा रहा है, ये खाली लेके जा रहा है और ये लोडेड लेके आ रहा है, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है कि हम लोग ट्रैक पे मंकी कैच देते हैं। मंकी कैच क्या होता है कि ये मान लो ऐसा ट्रैक रहा, ट्रैक के बीच में हम लोग एक ऐसा करके मंकी कैच दे दिए। ये क्या करता है, एक्सल को ही पकड़ लेता है, ठीक है ना। मतलब ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में तुम्हारा, जैसे मान लो टब अगर इसको दिए हुए हैं कि टब इधर से टब इधर जा रहा है, ठीक है ना, अगर टब पीछे भागने लगे तो उस केस में एक एक्टिव हो जाए। मतलब क्या, जब टब इधर से पार होगा तो जो टब का एक्सल जो है ना, ये जो टब का एक्सल होता है, ये व्हील हो गया टब का, ये जो एक्सल है, ठीक है ना, जो नीचे में रहेगा एक्सल टब का, तो ये एक्सल क्या करेगा, जब इसके ऊपर से क्रॉस करेगा ना यहाँ पे, तो मस्त ये इस तरीके से डाउन हो जाएगा, फ्लैट हो जाएगा, सो जाएगा हॉरिजॉन्टली, ठीक है ना, एक्सल से प्रेस हो जाएगा ये। और जैसे टब निकल जाएगा इसके ऊपर से, फिर ये क्या हो जाएगा, वापस ये अपना इस पोजीशन में खड़ा हो जाएगा। ये इस डायरेक्शन में कभी नहीं मुड़ सकता है, ठीक है ना। इसका यही है कि इसी डायरेक्शन में, यहाँ पे जब टब इसके ऊपर से जाएगा इस डायरेक्शन में, तो ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आ जाएगा। जैसे टब निकल जाएगा तो वापस ये वर्टिकल पोजीशन में आ जाएगा। जैसे वर्टिकल पोजीशन में आया, मान लो टब निकला, उसका रोप टूट गया, टब पीछे भागने की कोशिश करेगा, ये क्या है कि वर्टिकल पोजीशन में है, तो आके टब के एक्सल को ये पकड़ लेगा। तो ये होता है ऑटोमेटिक कैचेज या मंकी कैचेज। और डॉग कैच कहाँ यूज होता है, वाइंडिंग में यूज होता है, जो क्वेश्चन आया हुआ था डब्ल्यूसीएल में। तो एंडलेस में हम लोग क्या यूज करते हैं, to prevent the ascending tubs running back, हम लोग सुटेबल इंटरवल पे हम लोग ऑटोमेटिक कैचेज यूज करते हैं, जिसको हम लोग मंकी कैच भी बोलते हैं।
ठीक है, ध्यान रखना। और अगर कहीं लगता है रीजनल इंस्पेक्टर को कि monkey cage mines owner agent manager के लिए मतलब वहाँ लगा पाना थोड़ा डिफिकल्ट है, ऐसा सिचुएशन है, तो उस केस में एग्जेम्पशन दे सकते हैं। ठीक है, अब क्या है ये डी में, सेफ्टी हुक, जज रेल्स और अदर सुटेबल कंट्रीवेंस, ये क्या करता है, prevent runway in forward direction. Safety hook हो गया या जज रेल हो गया या कोई अदर सुटेबल कंट्रीवेंस हो गया, वो क्या करता है, अगर टब फॉरवर्ड डायरेक्शन में भाग रहा है तो उसको, उसके, उसको रोकेगा। जज रेल क्या होता है, ये इस तरीके से होता है, ये मान लो इस तरीके से ट्रैक आया है, ठीक है ना, थोड़ा सा इसको यहाँ पे है ना इस तरीके से कर्व दे देता है हल्का सा, फिर ट्रैक सीधा कर देगा। ये इस तरीके से कर्व दे दिया, ट्रैक सीधा कर दिया। अब क्या है कि अगर टब मान लो इधर से उतर रहा है ग्रेडियंट में, फुल स्पीड में मान लो उतर रहा है इधर से, तो क्या होगा, अगर बहुत ज्यादा स्पीड रहेगा तो उस केस में क्या होगा, ये जो है ना, ये बेंड को, ये जो हल्का सा कर्व शेप है जो रेल का, रेल का, वहाँ पे वो क्रॉस नहीं कर पाएगा, टब यहाँ पे पलटी कर जाएगा। और अगर कम स्पीड में रहेगा तो क्या रहेगा, आराम से ये कर्व को निगोशिएट करके क्रॉस कर जाएगा। तो वही है यहाँ पे कि अगर ओवर स्पीड हो गया, बहुत ज्यादा स्पीड में टब को मान लो कभी हॉलेज क्लास ही छोड़ दिया है, तो उस केस में क्या करेगा जज रेल, वो वहीं पे पलटी कर देगा, क्योंकि ज्यादा स्पीड में वो सीधा भागने की कोशिश करेगा, इसको टेढ़ा रास्ता मिलेगा, पलटी कर जाएगा। तो फॉरवर्ड डायरेक्शन में बोला है क्या कि इधर से भी अगर टब आए तो उसके लिए फॉरवर्ड डायरेक्शन यही हो गया, अगर इधर से भी टब आ रहा है इधर, तो ये भी इसके लिए फॉरवर्ड डायरेक्शन है। तो इसलिए यहाँ पे क्या बोला है, फॉरवर्ड डायरेक्शन। जो बैक स्टे था, मतलब RUN AWAY SWITCH था और STOP BLOCK था, वो क्या कर रहा था, आउट ऑफ कंट्रोल जाने से रोक रहा था। जो बैक स्टे ड्रैग हो गया है या MONKEY CATCHES हो गया, ये क्या कर रहा है कि बैकवर्ड डायरेक्शन में जाने से रोक रहा है, पीछे ना भागे इसको रोक रहा है। और सेफ्टी हुक, जज रेल या कोई अदर सुटेबल इफेक्टिव कंट्रीवेंस रहेगा, वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाने से रोकेगा, मतलब ओवर स्पीडिंग को एक तरीके से कंट्रोल करेगा जज रेल। सेफ्टी हुक तो हम लोग वाइंडिंग में पढ़ते थे, लेकिन यहाँ देख लो सेफ्टी हुक दिया हुआ है, हॉलेज में भी दिया हुआ है, ठीक है, दिया हुआ है, तो इसको सिर्फ ध्यान रखना है कि डब्ल्यू सी एल में के जैसा ही कहीं क्वेश्चन आ जाए कि सेफ्टी हुक कहाँ यूज करते हैं, वाइंडिंग में यूज करते हैं, रोप हॉलेज में यूज करते हैं, मतलब HAULAGE ROADWAY में यूज करते हैं, या वाइंडिंग में यूज करते हैं, या दोनों में यूज करते हैं, या कहीं यूज नहीं करते हैं। तो आंसर रहेगा दोनों में यूज करते हैं, वाइंडिंग में भी और हॉलेज ट्रैक में भी, क्योंकि ये रेगुलेशन में दिया हुआ है कि सेफ्टी हुक यूज करना है। ठीक है, ये हो गया जज रेल। अब एक आता है टब रीरेलर्स। टब रीरेलर्स क्या होता है, इसको पिक्चर होगा, देखो ये टब रीरेलर्स है, मान लो टब गिर गया है तो टब को क्या करना है, खड़ा करना है और इसके ऊपर चढ़ाना है, तो टब क्या होगा, वो वापस से ट्रैक पे आ जाएगा। तो यही होता है टब री रेलर्स। तो टब री रेलर्स क्या होता है, at interval of not more than 250 metre, मतलब 250 मीटर से ज्यादा इंटरवल पे नहीं, मतलब 250 मीटर के इंटरवल पे रखना है, 250 से ज्यादा नहीं, प्रत्येक कम से कम 250 मीटर के इंटरवल पे ट्रैक के अलोंग ट्रैक मतलब ये टब रीरेलर रखना है। क्यों? अगर मान लो टब पलटी कर गया, अगर 250 पे मेंटेन करके नहीं रखे हैं, मान लो यहाँ पे मेरे पास टब रीरेलर है और टब जाके यहाँ पलटी कर रहा है इस जगह पे, मान लो एक किलोमीटर ये हो गया ढाई सौ ढाई सौ, मान लो ये 1.25 किलोमीटर जाके टब पलटी करा, तो फिर टब रीरेलर यहाँ से लाना होगा, यहाँ जाके, तो यहाँ से लाने की जरूरत ना पड़े, इसलिए क्या बोल रहा है कि प्रत्येक 250 मीटर के इंटरवल पे आप टब रीरेलर प्रोवाइड कर दीजिए, जहाँ पे, ठीक है ना। अगर टब रीरेलर है तो ठीक है, अगर कहीं पे मैनुअली टब को रीरेल किया जा रहा है, मतलब होता है ना बम्बू सिली लगा के सब लोग भीड़ के टब को सीधा करते हैं ट्रैक पे, तो उस केस में क्या करना है, रोप को टब से डिटेच कर देना है, ठीक है ना। अगर रोप को टब से डिटेच नहीं किए हुए हैं तो उस केस में होलेज इंजन को बंद करवा देना है, तो ही टब को मैनुअली सीधा करना, हैंडल करना है। तो ये टब रीरेलर हुआ। अब क्या है, प्रत्येक HAULAGE roadway जहां पे लेंथ 30 मीटर से अधिक हो रहा है, ठीक है ना, HAULAGE roadway का अगर लेंथ एक्सीडिंग 30 मीटर, 30 मीटर से ज्यादा हो जा रहा है, तो हम लोग effective means of transmitting signal, या तो मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल जो भी मीन्स रहे, जो भी उपाय करें, हम लोग क्या करना है, सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए हम लोग को सिग्नलिंग सिस्टम का अरेंजमेंट करना है। और सिग्नलिंग सिस्टम क्या रहेगा, मान लो इधर से ड्रम चल रहा है, यहाँ पे हॉलेज खलासी बैठा हुआ है, ठीक है ना, ये उसका ड्रम हो गया, ये टब हो गया, ठीक है ना, ये HAULAGE roadway हो गया, ट्रैक हो गया। ये यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जब भी HAULAGE roadway का लेंथ 30 मीटर से अधिक होगा, ठीक है ना, 30 मीटर से अधिक होगा, 30 मीटर जैसे अधिक होगा तो हम लोग क्या करना होगा, SIGNALLING ARRANGEMENT करना होगा। कहां से कहां, from every stopping place on the roadway to the place at which the machinery working the rope is operated. मतलब हॉलेज खलासी से लेके, हॉलेज खलासी के पास क्या रहेगा, यहाँ बेल रहेगा, है ना, ये बजने वाला रहेगा, और यहाँ क्या रहेगा, दो वायर जाया हुआ रहेगा, इस तरीके से रहता है वायर एक, इसको रगड़ेगा यहाँ पे ट्रामर तो इसको यहाँ पे घंटी सुनाई देगा, ठीक है। तो ये कब प्रोवाइड करना, मान लो होता है ना इसे गोलाई वलाई हो गया, मान लो ऐसा करके यहीं पे इंजन है, ये मतलब हॉलेज ड्रम है, यहीं से रोप गया हुआ है, और ये डिस्टेंस मान लो 25 मीटर है, ये डिस्टेंस अभी मान लो 25 मीटर है। तो इस केस में मान लो इधर गुलाई हो गया, इधर सीधा आ रहा है, ये टब इधर आ रहा है, इधर गुलाई में जा रहा है, ठीक है ना, इधर भेज रहा है, ये 25 मीटर में। तो इस केस में यहाँ पे जो ट्रामर रहेगा ना, यहाँ पे जो ट्रामर रहेगा वो चिल्ला कर बोल सकता है इसको, क्योंकि 30 मीटर से ज्यादा डिस्टेंस नहीं है, 25 मीटर ही है। तो हॉलेज खलासी को बोल सकता है क्या धीरे करो, स्पीड बढ़ा, जो भी करना है रोक दो, ये यहाँ से चिल्लाकर बोल सकता है। लेकिन अगर डिस्टेंस 30 मीटर से ज्यादा हो जाएगा तो उस केस में हम लोग ये मुंह से नहीं बोलेगा, वहां पे वो सिग्नलिंग वायर को रगड़ेगा, उसके बाद इसको बेल से उसको जो भी अपना 1 2 3 4 जो भी रेप बजाएगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हॉलेज खलासी एक्ट करेगा, ठीक है ना। लेकिन रीजनल इंस्पेक्टर ये बोल रहा है कि ये तो सिंगल डायरेक्शन में हो गया कि घंटी हमेशा यहाँ पे रहा, बेल हमेशा कहाँ पे रहा, बेल तो हमेशा रहा हॉलेज खलासी के पास, और तार कौन रगड़ रहा है, वो ट्रामर रगड़ रहा है जहां जहां स्टॉपिंग डिस्टेंस है। मान लो जहां जहां टब को रोकना है वहां पे सिग्नलिंग वायर रहेगा, वो रगड़ दो, घंटी बज जाएगा, हॉलेज खलासी के पास रुक जाएगा। लेकिन रीजनल इंस्पेक्टर ये बोल रहा है, वो राइटिंग में दे सकता है कि आप रिवर्स डायरेक्शन में भी ना, रिवर्स डायरेक्शन में भी बेल का अरेंजमेंट कीजिए। मतलब क्या कि यहां से ये अब तार रगड़ेगा, मान लो कभी इसको भी जरूरत पड़ा कुछ, रिवर्स डायरेक्शन में भी दीजिए कि जहां जहां स्टॉपिंग डिस्टेंस है वहां पे भी बेल का अरेंजमेंट करके रखिए, स्टॉपिंग डिस्टेंस पे भी आप बेल का अरेंजमेंट करके रखिए कि अगर हॉलेज खलासी को कभी कुछ रहा तो यहां से भी घंटी मार के इन लोग से कुछ वैसा, मान लो इसको लग रहा है कि मेरा हॉलेज ड्रम में ही कुछ गड़बड़ी हो रहा है, ठीक है ना, अब है कि इसको रोकना है, कैसे रोकेगा, तो उस केस में है कि यहाँ से घंटी मार देगा, एक बार मारेगा तो मतलब जहां पे टब पहुंचा हुआ रहेगा वो रोक देगा उसके अकॉर्डिंग। तो ये बोल रहा है कि रिवर्स डायरेक्शन में भी प्रोवाइड करना चाहिए। कौन बोल रहा है, रीजनल इंस्पेक्टर बोल रहा है। वैसे हमेशा जो माइंस में होता है वो सिंगल डायरेक्शन वाला होता है कि हॉलेज खलासी के पास क्या होता है, घंटी होता है, और इधर सिग्नलिंग वायर होता है जहां स्टॉपिंग डिस्टेंस है, जहां पे टब को रोकना है, काटना है, जोड़ना है, वहां पे क्या होता है, वहां पे सिग्नलिंग वायर होता है, रगड़ दो रुक जाएगा टब। अगर अभी क्या था, सारा जगह पर है रीजनल इंस्पेक्टर का, अब आता है रोल चीफ इंस्पेक्टर को। क्या रोल आता है कि अगर जो SIGNALLING ARRANGEMENT किया गया है वो इफेक्टिव है या नहीं, अगर उसके रिगार्डिंग कोई डाउट एराइज होता है, कुछ डाउट होता है, तो चीफ इंस्पेक्टर के पास रेफर किया जाएगा उसके डिसीजन के लिए, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। अब क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है। वन रेप मतलब क्या है, टब को रोकना रहा, ठीक है ना, टब को रोकना रहा तो ये नहीं कि तीन बार चार बार मारेंगे तो टब को रोकना है। तो टब को रोकने के लिए इजी पॉसिबल वे क्या हो सकता है कि एक बार घंटी मार, एक बार घंटी मारे, एक बार मतलब वायर को रगड़े, टब बच जाए। तो इसलिए बोला जा रहा है कि एक बार में क्या है, पहला स्टॉप कर देना है। <clears throat> जब टब मोशन में रहेगा तो सिंगल एक बार बजे तुरंत हॉलेज क्लास ही एक्टिव हो जाएगा, रोक देगा वो। क्योंकि मान लो अगर कुछ इमरजेंसी आ गया है और आदमी को चार बार मारना पड़े तो मान लो दस सेकंड लेगा, और एक बार मारना पड़े मान लो एक सेकंड ले रहा, तो दस सेकंड टाइम क्यों बर्बाद करना जब मेरा काम एक सेकंड में हो सकता है। तो इसलिए हमेशा रोकने के लिए कहीं भी दिया हुआ है, वाइंडिंग में हो, हॉलेज में हो, कहीं भी दिया हुआ है, वो सिंगल रेप में क्या करना है, रोक देना है, ठीक है ना। दूसरा रेप में क्या करना है, अगर दो बार बजा दिया, यहाँ से दो बार तार रगड़ा तो एक बार रगड़ा फिर दोबारा रगड़ा, तो उसमें केस में क्या है कि धीरे धीरे एक होता है ना लोल, एक हाविस, मतलब लोल करना है, लोअर करना है, लोअर करना है, ठीक है ना। तीसरा रेप डाल दिया है, तीसरा रेप, अब मान लो ये वायर है, एक बार रगड़ा, दूसरा बार रगड़ा, तीसरा बार रगड़ा, तीन बार घंटी सुनाई दिया, तो उस केस में क्या है कि अगर रुका हुआ है इंजन तो उसको स्टार्ट करना है, तीन बार में स्टार्ट करना है। जब रेस्ट रहेगा तो उस केस में तीन बार घंटी देगा तो स्टार्ट करेगा, एक बार में रुकवा देगा, तीसरा बार में स्टार्ट करवाएगा। और चौथा रेप जो देगा तो उस केस में क्या है, हाबिस जो बोलता है रेज करना है, खींचना है, टब को बाहर ले जाना, होल आउट स्लोली। यहाँ क्या है, होल इन स्लोली, मतलब डाउन लेके जाना है, नीचे करना है। और चौथा में क्या है, खींचने की बात आता है तो चार बार में, चार बार सुनेगा सिग्नल, घंटी घंटी चार बार बजेगा तो होलेज क्लास से बाहर खींचेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, पहला रेप मतलब क्या, रुक जाए, दूसरा रेप मतलब क्या, नीचे ले जाना है, तीसरा रेप मतलब क्या, स्टॉप था तो उसको स्टार्ट कर रहा है, और चौथा रेप मतलब क्या, धीरे धीरे आप बाहर खींचिए, ठीक है ना। तो ये चार रेप का मीनिंग यही होता है। अब जो भी कोड ऑफ सिग्नल यूज किया जा रहा है, ये कोड ऑफ सिग्नल सभी जगह यही यूज किया जाता है, ठीक है ना, वन टू थ्री फोर। और क्या दे देता है, अगर मान लो टब वगैरह गिर गया है तो उस केस में अगर वार्निंग घंटी देना रहा, वार्निंग घंटी कि टब अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, लूस जोड़ रहे हैं, लूस काट रहे हैं, तो उस केस में वार्निंग घंटी देता है, लंबा एकदम घंटी बजा देगा, ठीक है, मतलब वार्निंग कि अभी टब जोड़ रहे हैं या काट रहे हैं, ऐसा होता है, ठीक है ना। तो वो दिया हुआ नहीं है लेकिन वो माइंस में यूज किया जाता है। और जो भी है इसका एक कॉपी प्रिंट करवा के कोड ऑफ सिग्नल का और अगर कोई एडिशनल सिग्नल, जैसे बताया ना वार्निंग वाला कि लंबा सायरन दे दिया मतलब वार्निंग का सायरन है, including additional siren, additional signal, अगर कुछ भी रहेगा तो उसको हम लोग जगह जगह प्रोमिनेंट प्लेस पे हम लोग माइंस में पेस्ट करेंगे, जहाँ पे मशीनरी काम कर रहा है और जहाँ पे रोप ऑपरेट हो रहा है। और प्रत्येक रेगुलर स्टॉपिंग प्लेस पे भी ये रहेगा, जहाँ जहाँ टब को ऑल रेगुलर स्टॉपिंग प्लेस पे, ठीक है ना, और रेगुलर स्टॉपिंग प्लेस पे सब जगह ये कोड ऑफ सिग्नल का कॉपी हम लोग पेस्ट कर देंगे। क्या बोल रहे हो यार सर, स्टार्ट करके आइडल कंडीशन में रुका रुका हुआ रहेगा। देखो इसके अकॉर्डिंग यही है, ये रेगुलेशन के अकॉर्डिंग यही है। तीसरा रेप बच गया मतलब क्या है कि रेस्ट में था, अभी इंजन स्टार्ट हो गया है, Haulage इंजन स्टार्ट हो गया है। अब वो इंतजार करेगा चौथा घंटे का, चौथा घंटे जब बजेगा तो वो धीरे धीरे खींचेगा, ठीक है ना। लेकिन माइंस में क्या होता है, तीसरा घंटे दे दिया मतलब खींचना स्टार्ट कर दो, चौथा घंटे दे दिया थोड़ा धीरे धीरे खींचो, ऐसा रहता है, ठीक है ना। तो यही जो दिया हुआ है हमको ये मान के चलना है, क्योंकि एग्जाम में मेरा ये आएगा, माइंस में क्या सुन रहे हैं वो नहीं आएगा। तो तीसरा में क्या है, इंजन रेस्ट में रहेगा, इंजन को क्या करना है, धीरे धीरे स्टार्ट करना है, एक तरीके से बोलो वही। सिग्नल मार देने का पावर किसको है, no person other than a competent person. अगर वो कॉम्पिटेंट पर्सन रहा या ऑफिशियल रहा तो वो दे सकता है, उसके अलावे कोई अदर पर्सन सिग्नल नहीं दे सकता है, ठीक है ना, अदर पर्सन कोई और सिग्नल नहीं दे सकता है। यहाँ पे क्या है, अगर बिलो ग्राउंड माइंस में कहीं भी Haulage roadway का जो लेंथ हो रहा है ना 300 मीटर से ज्यादा बढ़ जा रहा है, मान लो ये where in any mine, where in any mine below ground a system of haulage roadway और कन्वेयर भी अगर यूज कर रहे हैं, extend to a distance of more than 300 from the shaft और the entrance to the mine. अगर मान लो ये शाफ्ट हो गया, ठीक है ना, शाफ्ट हो गया, शाफ्ट से 300 मीटर से अगर ज्यादा डिस्टेंस हो जा रहा है, या इंक्लाइन है जो एंट्रेंस है, अगर वहां से 300 मीटर के ज्यादा डिस्टेंस हो जा रहा है, तो हम लोग क्या करना है, TELEPHONIC COMMUNICATION सिस्टम प्रोवाइड करना है। अगर 300 और बीच में भी मान लो, अगर मान लो यहाँ पे काम चल रहा है और दूसरा काम यहाँ पे चल रहा है, या डिस्टेंस 300 मीटर से ज्यादा हो गया है, यहाँ का वर्कर यहाँ के वर्कर से कैसे कम्युनिकेट करेगा कि 300 मीटर किसी को भेजना है किसी को लाना <coughs> वो थोड़ा डिफिकल्ट चीज है। तो इस केस में क्या करेगा, एक TELEPHONIC COMMUNICATION रखेगा, यहाँ भी टेलीफोन रहेगा, यहाँ भी टेलीफोन रहेगा, और आपस में एक दूसरे से वो बात कर लेगा। होता है ना, डीप राइज के अकॉर्डिंग लगता है पच्चीस नंबर, सात नंबर, आठ नंबर ऐसे चिल्लाएगा। फोन उठा के यहाँ से बटन दबाएगा, बोलेगा पच्चीस नंबर, पच्चीस नंबर सो गए क्या जी, ऐसा बोलेगा, ठीक है ना। फिर उधर से आएगा, हाँ बोलिए क्या हुआ। तो इस तरीके से चलता है, ठीक है ना। देखना माइंस में जो ट्रेनिंग कर रहे हो, बाकी सब लोग तो ऑलरेडी ट्रेनिंग कर चुके हैं, अगर कोई ट्रेनिंग कर रहे होगे तो ऐसा ही बात करता है लोग टेलीफोन से कि 300 मीटर के, जब 300 मीटर से अगर ज़्यादा डिस्टेंस हो जाता है, extend to a distance of more than 300 metre, तो उस केस में हम लोग TELEPHONIC COMMUNICATION सिस्टम प्रोवाइड करना है। और सिग्नलिंग सिस्टम क्या होता है, टब को रोकने स्टार्ट करवाने के लिए अगर HAULAGE ROADWAY का लेंथ 30 मीटर से ज़्यादा हो जाता है तो हम लोग सिग्नलिंग सिस्टम प्रोवाइड करना है। टब रिरेलर जो है वो प्रत्येक 250 मीटर के इंटरवल पे हम लोग प्रोवाइड करना चाहिए। 250 मीटर से ज़्यादा नहीं, 250 मीटर या उससे कम में भी प्रोवाइड कर दे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब क्या होता है कि जहां पे टेलीफोन और इलेक्ट्रिक सिग्नल्स आर प्रोवाइड हो रहे हैं, ठीक है ना, कि इलेक्ट्रिक वाला भी वायर गया हुआ है और टेलीफोन का भी वायर गया हुआ है, तो वहां पे हम लोग को और क्या करना, एडिक्वेट प्रिकॉशन हम लोग को लेना है। किस लिए, to prevent signal and telephone wires. मान लो टेलीफोन वायर हो गया, ये टेलीफोन वायर गया हुआ है और दूसरा क्या गया हुआ है, जो सिग्नलिंग वायर है, सिग्नलिंग वायर गया हुआ है। तो हम लोग क्या करना है, ये दोनों एक दूसरे से कांटेक्ट में ना आ जाए, ठीक है ना, दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में ना आ जाए। तो adequate precaution shall be taken to prevent signal and telephone wires coming into contact with other cables. मतलब कि ये जो टेलीफोन वाला केबल है और ये जो सिग्नलिंग वाला केबल है, कोई अदर केबल, मान लो जो माइंस में लाइटिंग वगैरह के लिए यूज किया जा रहा है ना, कोई और केबल के कांटेक्ट में ना आ जाए या कोई अदर इलेक्ट्रिकल अपरेटस के कांटेक्ट में ना आ जाए। जो सिग्नलिंग, सिग्नल वायर होना चाहिए, सिग्नलिंग वायर, उसको हम लोग क्या करते होता है ना, डुग्गी मार दो, पिलर में डुग्गी मार दिया, लकड़ी का इंसुलेट सपोर्ट लगा दिया, तो वही बोलता है कि signalling wire shall be supported on insulator. Insulator तो यूज नहीं करता है, तो इंसुलेटर क्या हो गया, लकड़ी के तरीके, लकड़ी के तरीके से क्या है, इंसुलेटर का काम करता है, तो ये लकड़ी पे थोड़ा सा लपेट के ले जाता है इस तरीके से, फिर डुग्गी मार दिया, फिर यहाँ पे ये वायर को ले गया इस तरीके से, ठीक है ना, डुग्गी मार के ही पिलर में ले जाता है। और जो सिग्नलिंग वायर का जो वोल्टेज होना चाहिए वो 30 वोल्ट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। Signal, signalling wire shall not be energized at more than 30 volt. 30 volt तक चलेगा लेकिन 30 वोल्ट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
ठीक है ना। और कॉन्टेक्ट मेकर्स मतलब जो सिग्नलिंग, ये जो सिग्नलिंग वायर है, ये जो वायर एक जोड़ के रखता है, जिसको रगड़ता है इस वायर में, क्या होता है सिग्नलिंग वायर में, ये दो वायर गया हुआ है, एक तीसरा वायर लेगा थोड़ा सा, ये एक में बाँध के रखेगा, दूसरे में रगड़ेगा, जब दूसरे में टच होगा तो वो घंटी बजेगा वहाँ पे हॉलेज क्लासी के पास। तो क्या बोल रहा है यहाँ पे कि जो भी कॉन्टेक्ट मेकर्स है, इसी को बोल रहा है कॉन्टेक्ट मेकर्स, ठीक है ना। ये ना हो कभी कि गलती से, है ना, बहुत बार क्या होता है इतना नीचे कम हाइट पे रहता है, कोई आदमी क्रॉस किया, सिग्नलिंग वायर पे टच कर गया और ये पता चला गया सट के बज गया एक घंटे, ऐसा भी होता है बहुत बार। तो वही बोलता है कॉन्टेक्ट मेकर्स का इस तरीके से कंस्ट्रक्शन होना चाहिए so as to prevent accidental closing of the circuit. मतलब ये सर्किट जब क्लोज होगा, सर्किट जब पूरा होगा, ये जब इस पे सटेगा तभी तो घंटी बजेगा। तो ये नहीं कि कोई मिस्टेक से एक्सीडेंटली वो क्लोज हो जाए और घंटी बज जाए, वैसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। अगर मान लो टब रुका हुआ है और एक्सीडेंटली कोई आदमी सट गया और यहाँ पे क्या हुआ, एक घंटी बज गया, तो हॉलेज खलासी चालू कर देगा क्योंकि उसको घंटी मिल गया है। तो वही बोला जाता है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, कॉन्टेक्ट मेकर्स इस तरीके से कंस्ट्रक्शन होना चाहिए कि वो एक्सीडेंटली कभी भी क्लोज ना हो। और ये ध्यान रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो भी गैसेस सीम रहेगा सेकेंड या थर्ड डिग्री में, गैसेस सीम ऑफ सेकेंड और थर्ड डिग्री में जो भी सिग्नलिंग वायर वगैरह रहेगा या TELEPHONIC COMMUNICATION सिस्टम रहेगा, सर्किट रहेगा, वो क्या होना चाहिए, इंट्रिंसिकली सेफ होना चाहिए। मतलब क्या होता है, सिग्नलिंग वायर को देख लो, जब तुम, ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी है, जब रगड़ोगे ना तो हल्का सा हम लोग को झटका लगेगा। जो रेगुलर ट्रामर यूज करता है उसको झटका नहीं लगता है, लेकिन नया नया कोई आदमी जाएगा ना टच करेगा थोड़ा सा झटका लगता है, और साथ में स्पार्क भी प्रोड्यूस होता है। तो वही बोलता है इंट्रिंसिकली सेफ डिवाइस क्या होता है कि स्पार्क इतना कम ड्यूरेशन के लिए प्रोड्यूस होता है कि अगर मीथेन या फायर डैम प्रेजेंस भी रहे या इन्फ्लेमेबल गैस प्रेजेंस रहे, प्रेजेंट रहे आसपास में, तो उसको इग्नाइट नहीं कर पाएगा। तो वही इंट्रिंसिकली सेफ होता है। तो फर्स्ट में जरूरत नहीं है इंट्रिंसिकली सेफ वगैरह रखने का, सेकेंड और थर्ड में रखना है इंट्रिंसिकली सेफ, ठीक है। कि सेकेंड और थर्ड डिग्री में क्या है, मीथेन इन्फ्लेमेबल गैस मारेगा प्रेजेंस, अगर स्पार्क प्रोड्यूस हो गया तो हो सकता है फायर डैम को इग्नाइट कर दे, इसलिए इंट्रिंसिकली सेफ रखना है। फर्स्ट में किसी भी तरीके से रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब बात आता है मेन होल का। मेन होल देखो HAULAGE ROADWAY में प्रोवाइड करना है, मेन होल ट्रेवलिंग रोडवे में नहीं देना है। मेन होल का पर्पस क्या है, ये मान लो ट्रैक हो गया, इसी से मान लो इंस्पेक्शन करने वाला आदमी जा रहा है, ये पिलर हो गया, ये क्या हो गया, साइड में पिलर हो गया, ठीक है ना। तो ट्रैक के एक साइड में या इधर डायरेक्शन में या इधर में, एक ही दिशा में हम लोग क्या करेंगे, मैन होल बनाएँगे पिलर में। मैन होल का क्या पर्पस है कि मान लो कोई आदमी अभी एग्जामिन कर रहा है, ट्रैक की जाँच कर रहा है, अब इधर से टब आ रहा है, टब आ रहा है तो ट्रैक पे तो खड़ा नहीं रहेगा, इसको बचने की तो कोई जगह चाहिए, तो जाके मैन होल में घुस जाएगा। जो मैन होल है वो इसमें घुस चला जाएगा, ठीक है ना। मैन होल कुछ इस तरीके से बना हुआ रहेगा पिलर में, ये मैन होल में एंट्री ले लेगा, तो क्या होगा, टब निकलेगा फिर वापस से आ जाएगा मैन होल में। अगर कोई मान लो और कुछ हो गया, कोई चीज वैसा कि चलो मैनेजर ही जा रहा है इससे HAULAGE ROADWAY से, क्योंकि HAULAGE ROADWAY क्या होता है, पूरा स्ट्रेट होता है तो जाना थोड़ा इजी होता है। ट्रेवलिंग रोडवे क्या होता है, थोड़ा घुमाओ इधर उधर से जाना पड़ता है, तो HAULAGE ROADWAY थोड़ा शॉर्ट पड़ता है। तो बहुत बार आदमी लोग क्या करता है, HAULAGE ROADWAY से भी जाने लगता है, और कहीं जो अपना ट्रेवलिंग रोडवे जहाँ कनेक्शन होता है वहाँ पे निकल जाता है। तो HAULAGE ROADWAY से अगर कोई जा रहा है या गलती से कोई चला गया, उसको लग रहा है कि अरे यार हम तो फंस गए हैं, टब आ रहा है, अब क्या करें, तो उसके वो मैन होल में जाके चला जाए, मैन होल में बच जाएगा। तो मैन होल क्या होता है, manholes where any person is allowed to work और pass while the haulage is in motion. अगर किसी पर्सन को अलाउ किया गया या कोई पर्सन पास हो रहा है जब हॉलेज मोशन में है, तो हम लोग को मैन होल प्रोवाइड करना है। किसके लिए, रिफ्यूजी के लिए, कि जो आदमी उससे क्रॉस कर रहा है, जो रिफ्यूजी आदमी आ गया है, अगर वो उससे चला जाने लगा है, मतलब नॉर्मल कोई आदमी ही रहा है जिसको रिफ्यूजी वर्ड बोल रहा है, ठीक है ना, for refugee shall provided at interval of not more than दस मीटर, मतलब प्रत्येक दस दस मीटर के अंतराल पे हम लोग मैन होल प्रोवाइड करना है। और अगर ग्रेडियंट जो रहेगा मैन होल का, मतलब HAULAGE ROADWAY का, अगर gradient less than one in six रहेगा, लेस देन वन इन सिक्स रहेगा, तो उस केस में हम लोग जो मैन होल प्रोवाइड करेंगे वो बीस बीस मीटर के अंतराल पे प्रोवाइड करेंगे। तो मान लो अगर ग्रेडियंट वन इन फोर दिया हुआ है, ठीक है ना, ग्रेडियंट वन इन फोर दिया हुआ है, तो हम लोग का मैन होल का इंटरवल क्या रहेगा, जब gradient less than one in six रहेगा तो हम लोग मैन होल बीस बीस मीटर के अंतराल पे प्रोवाइड करेंगे। तो जब ग्रेडियंट वन इन फोर है तो मैन होल कितने अंतराल पे हम लोग प्रोवाइड करेंगे, ये बताओ, जल्दी से बताओ।
बहुत लोगों का आंसर सही आ रहा है, लेकिन उमेश का आंसर गलत है। उमेश, ये क्वेश्चन पे ध्यान रखो, वन इन सिक्स है, ठीक है ना, वन इन सिक्स ग्रेडियंट है, तो इससे लेस क्या होगा, जो वन इन सेवन होता है, जो वन इन एट होगा, वो इससे लेसर ग्रेडियंट है। वन इन सिक्स से ये लेसर ग्रेडियंट है। वन इन फोर क्या हो गया, इससे स्टीपर है, ये ज्यादा वाला ग्रेडियंट हो गया। तो मतलब यहाँ क्या बात कर रहा है कि वन इन सिक्स से लेस रहेगा, मतलब वन इन सेवन रहे, वन इन एट रहे, वन इन नाइन रहे, वन इन टेन रहे, तो उस केस में हम लोग को मेन होल बीस बीस मीटर के अंतराल पे प्रोवाइड करना है। और अगर वन इन सिक्स से ज्यादा हो गया, मतलब वन इन फाइव हो गया, वन इन फोर हो गया, वन इन थ्री हो गया, तो उस केस में हम लोग दस दस मीटर के अंतराल पे प्रोवाइड करना है, ठीक है ना। मेन होल का डायमेंशन क्या होता है, तो मेन होल का जो हाइट होना चाहिए 1.8 मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। मेन होल का हाइट मतलब 1.8 मीटर से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। मेन होल का जो हाइट है 1.8 मीटर से कम नहीं होना चाहिए। जो इसका चौड़ाई है, विड्थ है, वो 0.75 मीटर से कम नहीं होना चाहिए और 1 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 0.75 से कम नहीं रखेंगे और 1 मीटर से ज़्यादा नहीं रखेंगे। क्यों? अगर 1 मीटर से ज़्यादा रखेंगे तो टब इसमें घुस जाएगा, और गलती से मान लो टब घुस गया तो आदमी को चोट लग जाएगा, नुकसान हो जाएगा। और अगर 0.75 से कम रख दिए तो उसमें आदमी ही नहीं घुस पाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए बोला जाता है कि मैन होल का जो विड्थ होना चाहिए 0.75 से कम नहीं होना चाहिए और 1 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और मेन होल का जो डेप्थ रहेगा, मान लो पिलर इसी तरीके से है, ठीक है, पिलर हो गया, डेप्थ मतलब क्या, ये मेन होल मान लो यहाँ कटिंग किए हैं बीच में, ये मेन होल कटिंग कर दी है, तो ये जो डेप्थ है ना, ये डेप्थ 1.2 मीटर से कम नहीं होना चाहिए। ये हाइट हो गया, ये क्या हो गया, हाइट हो गया, 1.8 मीटर से कम नहीं होना चाहिए, ये डेप्थ हो गया। और विड्थ क्या हो गया, जब इसको पूरा बनाओगे इस तरीके से तो ये डेप्थ हो गया, ठीक है ना, इधर जा रहा है डेप्थ हो गया, ये हाइट हो गया और ये विड्थ हो गया। तो विड्थ 0.75 से कम नहीं और 1 मीटर से अधिक नहीं, ठीक है ना।
जो डेप्थ होना चाहिए 1.2 मीटर होना चाहिए। अगर मान लो रोडवे का हाइट ठीक है, रूफ का हाइट तीन मीटर का है, तीन मीटर हाइट है, तो इसमें 1.8 मीटर रख सकते हैं। लेकिन अगर कहीं रूफ का हाइट 1.5 मीटर ही है, तो रूफ का ही हाइट 1.5 मीटर है, तो उस केस में मेन होल का हाइट कैसे रहेगा 1.8 मीटर? तो उस केस में मेन होल का हाइट, ये जो फुल हाइट रहेगा रोडवे का ना 1.5 मीटर, तो वही रख देना है। मतलब क्या, <coughs> अगर <coughs> जो हाइट रहेगा 1.8 मीटर से कम हो गया रोडवे का, तो उस केस में मेन होल का हाइट क्या रहेगा, जो फुल हाइट रहेगा रोडवे का वही रहेगा मेन होल का हाइट, ठीक है ना। मेन होल क्या रहना चाहिए, should be kept clear, clean and clear of the obstruction. मान लो ये HAULAGE roadway बता रहे थे, ये HAULAGE roadway है, ये पिलर है, ये हम लोग मेन होल उसके ऊपर बना दिए हैं। अब मान लो क्या कर दिए हैं, बीच में यहाँ नाली काट के रख दिए हुए हैं बीच में। अब आदमी क्या है, भागना है उसको, भागने के चक्कर में पता चला कि यहाँ तो फंस के गिर गया है इसमें, तो इसलिए बोल रहा है कि क्लियर रखना है ऑब्स्ट्रक्शन से, ये नहीं कि मेन होल और हम लोग ट्रैक के बीच में कुछ ऑब्स्ट्रक्शन रखते, बड़ा बड़ा टब, वहाँ टब जो डैमेज टब है उसको बीच में रख दे कि आदमी भागने के चक्कर में टब में फंस जाए, वहीं गिर जाए ट्रैक पे और फिर उसको उस पर टब चढ़ जाए, ऐसा ना हो। तो मेन होल को क्लीन भी रखना है, साफ सुथरा भी रखना है और कोई ऑब्स्ट्रक्शन ना रहे वो भी ऑब्स्ट्रक्शन फ्री रखना है, और साथ में उसको मेन होल को व्हाइट वाश्ड रखना है। तो मेन होल को <clears throat> ये मान लो पीछे वाला पोर्शन अगर बनाते हैं, पीछे साइड वाला, ठीक है ना, तो मेन होल क्या करना है, 0.3 मीटर तक का डिस्टेंस तक, ये अंदर बाहर तो पूरा रहेगा ही, लेकिन अंदर बाहर और चारों ओर 0.3 मीटर तक वो व्हाइट वाश्ड रहेगा। Not white washed both inside, both inside and for a distance of not less than 0.3 metre around the aperture. Aperture मतलब क्या, जो भी मेन होल का ओपनिंग है 0.3 मीटर इधर भी 0.3 मीटर, मतलब 0 पॉइंट आसपास का जो 0.3 मीटर का डिस्टेंस रहेगा वो पूरा व्हाइट वॉश होना चाहिए कि आदमी को दूर से ही पता चले कि चलो वहां पे कुछ है, ठीक है ना। यहाँ पे क्या बोला है कि अगर वैसा कंडीशन नहीं हो पा रहा है कि मेन होल को 10 मीटर या 20 मीटर के अंतराल पे प्रोवाइड करना थोड़ा माइंस ओनर एजेंट मैनेजर के लिए थोड़ा डिफिकल्ट चीज है, तो उस केस में रीजनल इंस्पेक्टर है ना, वो परमिट कर सकता है कि ठीक है कुछ अदर डिस्टेंस पे भी आप मैन होल मेंटेन करके रख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सभी जगह रीजनल इंस्पेक्टर आ रहा है, सिर्फ कहाँ चीफ इंस्पेक्टर आया था, जब सिग्नलिंग वाला जो कोड ऑफ सिग्नल यूज हो रहा था वहां पे कुछ अगर डाउट हो रहा था तो वहां पे क्या आ रहा था, वहां पे चीफ इंस्पेक्टर के पास जा रहा था, केसेस चीफ इंस्पेक्टर के पास रेफर हो रहा था।
ठीक है ना। ये जो नंबर ऑफ, मान लो एक जो नंबर सेट ऑफ टब्स होता है, इसमें सात टब जोड़ना है, आठ टब टब जोड़ना है या छह टब जोड़ना है, कितना टब रहेगा वो किसके द्वारा फिक्स किया जाएगा, वो मैनेजर फिक्स करेगा। Manager fix the maximum number of loaded और empty tubs to be coupled together to run as a set of train. मतलब कितना टब रहेगा किसी लूस में, होता है ना लूस में सात टब रहा, कहीं दस टब रहा, कहीं पांच टब रहा, खलिया चौदह टब भेज दिया, लोड वाला सात टब मंगवाया, तो वो सारा पावर किसके पास है, मैनेजर डिसीजन लेगा, ठीक है ना। और जहां पे टब को कपल या डिकपल किया जा रहा है, ठीक है ना, ये मान लो ट्रैक हो गया, ये दूसरा ट्रैक हो गया, ये पिलर हो गया, <clears throat> ये भी पिलर हो गया। तो क्या बोल रहा है, between the tubs and one side of the roadway. ये जो यहाँ पे हॉलेज ट्रैक हो गया, ये टब हो गया, तो ये टब और हॉलेज ट्रैक के बीच में कम से कम एक मीटर का डिस्टेंस होना चाहिए, या दो ट्रैक है तो दो ट्रैक के बीच में भी एक मीटर का डिस्टेंस होना चाहिए, और ये भी है एक मीटर। मतलब ये ध्यान रखो कि जो भी प्लेस हो जहां पे टब का कपल किया जा रहा है या अनकपल, मतलब टब को जोड़ा जा रहा है, टब को काटा जा रहा है, तो वहां पे कम से कम एक मीटर डिस्टेंस मेंटेन करके रखना। किसके किसके बीच, टब हो गया या पिलर का साइड हो गया, उसके बीच में एक मीटर का डिस्टेंस, दो ट्रैक हो गया उसके बीच में भी एक मीटर का डिस्टेंस हम लोग हमेशा मेंटेन करके रखना है। STOP BLOCK क्या था, स्टार्टिंग में तो बताए थे कि stop block top of the incline plane पर रहेगा ही, लेकिन साथ में STOP BLOCK कहाँ रख सकते हैं, every tramming roadway branching of the main haulage road और रोडवे। स्टॉप एक स्पॉट लेवल था जो अभी हम लोग प्लान सेक्शन में बताए हैं, और STOP BLOCK है, दोनों में कंफ्यूज नहीं करना, दोनों मिक्स नहीं कर देना, ठीक है ना। मतलब ये मेन HAULAGE roadway हो गया, ये क्या हो गया, मेन HAULAGE roadway हो गया, और इसमें से एक हम ब्रांच निकाल दिए हैं, तो हम लोग इस जगह पे हम लोग एक क्या प्रोवाइड करेंगे, STOP BLOCK प्रोवाइड करेंगे। And on every track which slopes towards a shaft, या मान लो ये शाफ्ट है, शाफ्ट का पिट बॉटम है, और इधर से कुछ ऐसा ट्रैक आया हुआ है, ठीक है ना, टब इधर आ रहा है मान लो, पिट बॉटम के नजदीक आ रहा है, तो उस केस में यहाँ पे भी हम लोग STOP BLOCK लगा के रखेंगे कि जो भी टब शाफ्ट की ओर आ रहा है तो उसको भी रोकने के लिए हम लोग, अगर मान लो भागने लगा, कंट्रोल तरीके से ला रहे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर भागने लगा तो सेफ्टी पर्पस के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, STOP BLOCK यूज करेंगे, ठीक है ना। तो ध्यान रखना कि STOP BLOCK हम लोग कहाँ कहाँ यूज करेंगे, एक तो top of the incline plane तो हो ही गया, दूसरा कि मेन HAULAGE roadway से अगर कोई ब्रांच रोडवे निकल रहा है, उससे साइड से एक और रोड निकाल रहे हैं तो वहां पे, और साथ में जो भी हॉलेज ट्रैक है अगर वो शाफ्ट जिधर है उधर ही उसका ग्रेडियंट है, ट्रामिंग मतलब यार ये वही जहां पे मैं ट्रामिंग किया जा रहा है, रोप टब वही है ट्रामिंग। और जो उसका ट्रामिंग का काम करता है उसको ट्रामर बोला जाता है। ट्रामिंग मतलब वही कि <clears throat> tub है चल रहा है, टब रोप से अटैच है, चल रहा है टब, मतलब जिसमें।